दोस्तों, DiGi IndiA में आपका बहुत बहुत स्वागत है और आज Indian Army ने TES Entry के लिए ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी कर दिया है, जो कि अभी आप स्क्रीन पे देख सकते हो। ये परमानेंट कमीशनिंग के लिए है, जिसमें एजुकेशन क्वालिफिकेशन मात्र टेन प्लस टू मांगी गई है, जो कि बहुत ही बेसिक सी है। और इसके लिए जो कोर्स है वो जुलाई 2022 से स्टार्ट हो जाएगा, यानी कि ज्वाइनिंग बहुत ही जल्दी इसमें होने वाली है। और सबसे बड़ी बात, यहाँ पे सिलेक्शन के लिए कोई भी एग्जाम कंडक्ट नहीं करवाया जाएगा, कोई भी रिटन एग्जाम यहाँ पे नहीं है, डायरेक्ट सिलेक्शन होने वाला है। और इसके अलावा इसमें सिलेक्शन होने के बाद में आपको बीटेक करवाई जाएगी Indian Army के द्वारा, और बीटेक के साथ साथ आपको सैलरी भी दी जाएगी। बहुत ही अच्छी खासी सैलरी वो होती है, जो कि स्टाइपेंड होता है। स्टाइपेंड छप्पन हज़ार सौ रुपये आपको बीटेक करते हुए हर महीने मिलेंगे, तो अच्छी खासी राशि यहाँ पे आपको मिलेगी। और बीटेक आपकी होगी Indian Army के द्वारा, जिसमें आपको जो डिग्री है बीटेक की वो जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी के द्वारा दी जाएगी। और उसके बाद में आपको परमानेंट कमीशनिंग दी जाएगी Indian Army में। तो इसका क्या शेड्यूल रहेगा वो भी आगे डिस्कस करेंगे। इसके अलावा इस ऑफिशियल नोटिफिकेशन के बारे में पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाला हूं कि यहाँ पे ऑनलाइन आवेदन कब से शुरू हो रहे हैं, Last Date क्या है और एप्लीकेशन फ़ीस यहाँ पे नहीं रखी गई है, ये पहले ही क्लियर कर रहा हूँ। फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पे आप आवेदन कर सकते हो। इसके अलावा तमाम चीज़ें इस वीडियो में मैं कवर करने वाला हूँ TES Entry से रिलेटेड, ठीक है। तो एलिजिबिलिटी में यहाँ पे सिंपल है, कोई भी भारतीय नागरिक इसमें आवेदन कर सकता है। अब बात करेंगे एज लिमिट की, तो साढ़े सोलह से साढ़े उन्नीस साल आपकी एज होनी चाहिए। डेट ऑफ बर्थ की अगर बात की जाए तो 2 जनवरी 2003 से लेके 1 जनवरी 2006 के बीच में आपकी डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए और ये जो दोनों डेट है वो भी इसमें इंक्लूड की गई है, ठीक है। अब बात करेंगे एजुकेशन क्वालिफिकेशन की, तो यहाँ पे स्क्रीन पे अभी आप देख सकते हो टेन प्लस टू मांगी गई है, जो कि पहले मैंने आपको बता दिया है, लेकिन ten plus two P C M से होनी चाहिए और पीसीएम में आपके जो मिनिमम मार्क्स है वो सिक्सटी परसेंट होने चाहिए, ठीक है। Ten plus two physics chemistry mathematics से होनी चाहिए और इन तीनों सब्जेक्ट में एग्रीगेट सिक्सटी परसेंट मार्क्स भी होने चाहिए। इसके अलावा जेई मेंस 2021 में आप अपीयर्ड होने चाहिए। ये दो यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगी है, अगर ये आपके पास में है तो बहुत ही सुनहरा अवसर आपके पास में है बीटेक करने का Indian Army के द्वारा, और उसके बाद में आपका परमानेंट कमीशनिंग भी दी जाएगी Indian Army में। तो यहाँ पे बहुत ही अच्छा खासा मौका आपके पास में है। अब आगे यहाँ पे वैकेंसीज़ की अगर बात करें तो टोटल 90 वैकेंसीज़ यहाँ पे अवेलेबल है टीएस की इस एंट्री में, ठीक है। तो अच्छी खासी वैकेंसी है और परमानेंट कमीशनिंग है। अब आगे बात करेंगे ट्रेनिंग की कि क्या शेड्यूल रहेगा आपकी बीटेक का, जिसमें पाँच साल की आपकी ट्रेनिंग होगी। पहले बेसिक मिलिट्री ट्रेनिंग होगी एक साल की, उसके बाद में टेक्निकल ट्रेनिंग होगी तीन साल की, ठीक है। और ये ट्रेनिंग कंप्लीट होने के बाद में आपको बीटेक की डिग्री दे दी जाएगी जेएनयू यूनिवर्सिटी के द्वारा।
जो कि बहुत ही अच्छी बात है। और उसके बाद में आपकी परमानेंट कमीशनिंग हो जाएगी Indian Army में। तो ये बहुत ही अच्छी बात है और बहुत ही अच्छा मौका आपके पास में है, ठीक है। यहाँ पे क्लियरली आप देख सकते हो जेएनयू के द्वारा ये डिग्री आपको दी जाएगी, इंजीनियरिंग डिग्री क्लियरली नोटिफिकेशन में मेंशन है। अब आगे बढ़ते हैं, आगे कॉस्ट ऑफ ट्रेनिंग दी हुई है, आपकी जो ट्रेनिंग है उस पर खर्चा होगा सोलह हज़ार दो सौ साठ रुपये पर वीक, यहाँ पे देख सकते हो आप। इसके अलावा आपको सैलरी भी दी जाएगी, तो अच्छा खासा मौका आपके पास में है इसका फ़ायदा उठाने का। अब यहाँ पे आप देख सकते हो आपको कौन सी रैंक मिलेगी Indian Army ज्वाइन करते ही। तो सबसे पहले आपको लेफ्टिनेंट की रैंक दी जाएगी, उसके बाद में इस प्रकार से आपका प्रमोशन होगा। लेफ्टिनेंट के बाद में कैप्टन, फिर मेजर, लेफ्टिनेंट कर्नल, कर्नल, तो इस प्रकार से आपका ये प्रमोशन होता रहेगा। और ये ड्यूरेशन दी हुई है, इस टाइमलाइन पे ये प्रमोशन आपको मिलता रहेगा। अब सैलरी क्या मिलेगी, तो सैलरी के लिए भी यहाँ पे देख सकते हो आप, लेफ्टिनेंट के लिए यहाँ पे लेवल दस में रखा गया है लेफ्टिनेंट को, स्टार्टिंग बेसिक सैलरी छप्पन हज़ार सौ रुपये है। और इसके अलावा सारे के सारे भत्ते आपको मिलेंगे, सारे अदर बेनिफिट्स मिलेंगे जो कि Indian Army में मिलते हैं सभी को, ठीक है। और जैसे जैसे आपका प्रमोशन होगा वैसे वैसे यहाँ पे पे लेवल आपका बढ़ता रहेगा और यहाँ पे सैलरी भी आप देख रहे हो बढ़ती ही रहेगी। अब आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे अलाउंसेस दिए हुए हैं जिसमें मिलिट्री सर्विस पे है जो कि पंद्रह हज़ार पाँच सौ रुपये पर मंथ है। ये जो मैंने आपको बेसिक पे बताया है छप्पन हज़ार सौ रुपये उसके अलावा है। और फिक्स स्टाइपेंड तो मैंने आपको बता ही दिया था, छप्पन हज़ार सौ रुपये ट्रेनिंग के दौरान आपको दिया जाएगा चार साल तक। अब आगे है यहाँ पे क्वालिफिकेशन ग्रांट, जिसमें यहाँ पे क्वालिफिकेशन अगर आपकी ज़्यादा है तो भी आपको अलाउंस दिया जाता है। फ्लाइंग अलाउंस दिया जाता है पच्चीस हज़ार रुपये पर मंथ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कितने ज़बरदस्त अलाउंसेज हैं यहाँ पे। अदर अलाउंसेज में यहाँ पे डीएनएस अलाउंस है, किट मेंटेनेंस अलाउंस है। किट मेंटेनेंस अलाउंस बीस हज़ार रुपये पर ईयर दिया जाता है आपकी यूनिफॉर्म वगैरह के लिए। तो इस प्रकार से ये सारे अलाउंसेज है, जिसमें हार्ड एरिया के लिए भी अलाउंस आपको मिलेगा। हाई एल्टीट्यूड में अगर पोस्टिंग है तो उसके लिए अलाउंस मिलेगा, सियाचिन अलाउंस है, तो ये सारे अलाउंसेज आपको मिलेंगे। देख सकते हो सारे एट ए टाइम नहीं मिलेंगे, उनकी भी कंडीशन है, जहाँ पोस्टिंग होगी वहाँ का अलाउंस आपको मिलेगा। और ट्रांसपोर्ट अलाउंस है, ये भी आपको मिलेगा। तो ये तमाम बेनिफिट्स आपको मिलने वाले हैं। चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस आपको मिलेगा, अगर हॉस्टल में रह के आपका बच्चा पढ़ाई कर रहा है तो उसके लिए भी आपको अलाउंस अलग से दिया जाएगा, लीव मिलेगी। इसके अलावा आपको इंश्योरेंस कवर दिया जाएगा। तो ट्रेनिंग पीरियड के दौरान आपको पंद्रह लाख का इंश्योरेंस कवर मिलेगा और ट्रेनिंग कंप्लीट होने के बाद में आपको एक करोड़ रुपए का इंश्योरेंस दिया जाएगा Indian Army के द्वारा। तो ये सारी चीज़ें हैं जो कि आपको मिलने वाली है। और ओवरऑल अगर बात की जाए तो आपकी स्टार्टिंग जो ग्रॉस सैलरी होने वाली है ट्रेनिंग कंप्लीट होने के बाद में वो एक लाख के करीब हो जाएगी, एक लाख से ज़्यादा ही होगी। तो अच्छी खासी सैलरी आपको दी जाएगी बीटेक कंप्लीट होने के बाद में, और बीटेक भी Indian Army के द्वारा ही करवाई जाएगी, तो ये तो अच्छी बात है। अब आगे बढ़ते हैं, अब आगे बात करेंगे आवेदन कैसे करना है। तो ये ऑफिशियल लिंक यहाँ पे दिया हुआ है, W W W dot join Indian army dot N I C dot in इस वेबसाइट पे जाना है। वहाँ पे ऑनलाइन एप्लीकेशन का टैब दिखेगा और उस पर जाके आपको आवेदन कर देना है। और जब आप ऑनलाइन आवेदन करोगे और एप्लीकेशन सबमिट करोगे उसके बाद में आप अपने एप्लीकेशन फॉर्म का प्रिंट ले लेना, दो कॉपीज़ रखना, एक कॉपी आपसे एसएसबी इंटरव्यू के टाइम पे मांगी जाएगी, ठीक है, और दूसरी कॉपी आपके खुद के रेफरेंस के लिए होगा। अब आगे बढ़ते हैं, आगे यहाँ पे बात करेंगे सिलेक्शन प्रोसेस की। तो आगे सिलेक्शन प्रोसेस दिया हुआ है, यहाँ पे क्लियरली मेंशन है। सबसे पहले आपको शॉर्टलिस्ट किया जाएगा, शॉर्टलिस्ट करने के बाद में डायरेक्ट आपका एसएसबी इंटरव्यू होगा, कोई भी रिटन एग्जाम यहाँ पे नहीं होने वाला है। बहुत ही अच्छी बात है यहाँ पे, ठीक है। डायरेक्ट एसएसबी इंटरव्यू में अपीयर आपको होना है, वो अगर आपका क्लियर होता है उसके बाद में मेडिकल होगा और फाइनल सिलेक्शन आपका हो जाएगा। उसके बाद में जुलाई 2022 से आपकी ट्रेनिंग स्टार्ट हो जाएगी और आपकी सैलरी भी स्टार्ट हो जाएगी, छप्पन हज़ार सौ रुपये स्टाइपेंड ट्रेनिंग के दौरान, और उसके बाद में लगभग लगभग एक लाख से ज़्यादा आपकी सैलरी होने वाली है। तो ये है पूरा ऑफिशियल नोटिफिकेशन। अब बात करेंगे ऑनलाइन आवेदन करने की डेट। तो यहाँ पे जो ऑनलाइन आवेदन है वो 24 जनवरी 2022 से शुरू हो रहे हैं, 24 जनवरी 2022 को शाम को तीन बजे से, और Last Date है 23 फरवरी 2022 को शाम को तीन बजे तक। तो ये डेट है Last Date 23 फरवरी 2022 को शाम को तीन बजे तक। उसके बाद में आप आवेदन नहीं कर पाओगे, इस चीज़ का ध्यान रखना। तो 23 फरवरी से पहले पहले आवेदन कर देना और Last Date का इंतज़ार बिल्कुल भी मत करना, उससे पहले पहले आवेदन कर दीजिए, जिससे कि आपको किसी भी सर्वर बिजी और टेक्निकल इशू का सामना नहीं करना पड़े। तो फ्रेंड्स, ये थी आज के लिए बहुत ही ज़रूरी सूचना आप सभी के लिए, जो कि Indian Army की तरफ से हैं, TES Entry 47 number. और इसी प्रकार की जानकारी के लिए आप हमारे चैनल DiGi IndiA के साथ बने रहिए, क्योंकि हम हमारे चैनल पे गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड हर एक इन्फॉर्मेशन आपको देते हैं, चाहे वो कोई भी विज्ञप्ति जारी होने की बात हो या फिर एग्जाम डेट जारी होने की बात हो, रिजल्ट की बात हो या फिर एडमिट कार्ड जारी होने की बात हो। तो इन सभी सूचनाओं को पाने के लिए आप हमारे चैनल DiGi IndiA को जरूर सब्सक्राइब कर लें। और इस Vacancy से रिलेटेड अगर आपका कोई भी डाउट है या कोई भी सुझाव आप देना चाहते हो तो इस वीडियो कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करें। Thank you friends, thanks for watching this video.